Maharashtra विधानसभा चुनाव के नतीजों का ऐलान कल हो जाएगा, जिसके चलते सभी राजनीतिक दलों की धड़कनें तेज होती जा रही हैं। जहां बीजेपी शिवसेना गठबंधन एक बार फिर सूबे में सरकार बनाने को लेकर आश्वस्त है, तो दूसरी तरफ NCP-Congress गठबंधन में नतीजे आने से पहले ही खटपट शुरू हो गई है। NCP नेता ने तो उस गठबंधन को मजबूरी तक का नाम दे दिया है। तो क्या है विपक्षी खेमे में तल्खियों की वजह, इस रिपोर्ट में देखिए। Maharashtra विधानसभा चुनाव से पहले जहां बीजेपी और शिवसेना में सीट बंटवारे और सीएम पद को लेकर जमकर बयानबाजी हो रही थी, तो दूसरी तरफ सत्ताधारी गठबंधन को मात देने के लिए कांग्रेस NCP अपनी रणनीतियों को धार देने में जुटे हुए थे। मगर मतदान के बाद अब हालात बदल गए हैं। अब बीजेपी और शिवसेना जीत को लेकर आश्वस्त नजर आ रहे हैं, तो कांग्रेस NCP एक दूसरे पर ही शब्दों के बाण छोड़ रहे हैं। जी हां, ज्यादातर एग्जिट पोल्स में बीजेपी शिवसेना गठबंधन की एक तरफा जीत की भविष्यवाणी के बाद कांग्रेस और NCP ने एक दूसरे पर दोष मढ़ना शुरू कर दिया है। NCP नेता और राज्यसभा सांसद Majeed Memon ने कांग्रेस पर तंज कसते हुए कहा है कि कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी और पार्टी महासचिव Priyanka Gandhi चुनाव प्रचार से दूर रहीं। Rahul Gandhi आए, लेकिन कांग्रेस के अपने नेता ही राहुल की जनसभाओं से दूर रहे। सिर्फ NCP अध्यक्ष Sharad Pawar ने चुनाव प्रचार के दौरान कड़ी मेहनत की। मेमन ने कहा कि कांग्रेस के साथ गठबंधन NCP के लिए एक मजबूरी थी, क्योंकि पार्टी अकेले चुनाव लड़ने की स्थिति में नहीं थी। आपको बता दें कि मेमन की टिप्पणी कांग्रेस के राज्य महासचिव Rajan Bhonsle के उस बयान के बाद आई है, जिसमें उन्होंने कहा था कि आपको वास्तव में दुश्मन की जरूरत नहीं है जब आपके पास NCP जैसे सहयोगी हों। NCP पर कटाक्ष करते हुए भोसले ने पूछा था कि Sharad Pawar को छोड़कर आपने राज्य भर में NCP के किसी अन्य नेता को नहीं देखा। स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का सामना करने के बावजूद एक 80 साल के व्यक्ति को सार्वजनिक बैठकें करने के लिए राज्य भर में यात्रा करनी पड़ी। एक तरफ कांग्रेस NCP के बाकी नेताओं पर तंज कस रही थी, तो दूसरी तरफ NCP भी कांग्रेस की कमियों से उसे रूबरू करवा रही थी। हालांकि दोनों नेताओं की टिप्पणी के बाद कांग्रेस NCP के कुछ वरिष्ठ नेताओं ने डैमेज कंट्रोल की कोशिश की और उनके बयानों को खारिज किया, लेकिन ये साफ समझ आ रहा है कि अगर चुनाव परिणाम भी एग्जिट पोल के मुताबिक हुए तो ऐसे बयान थमने वाले नहीं हैं। db live ki report.